पुलिस कांस्टेबल एग्ज़ाम के लिए हम लोग बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट फिफ्टी क्वेश्चंस करेंगे जो कि आपके एग्ज़ाम के लिए इंपॉर्टेंट है। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से एक बात कहना चाहूँगा कि जिन दोस्तों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और पास में जो बेल आइकन होता है उसको भी जरूर दबा लें। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। आज के सेशन में पहला क्वेश्चन है, the Buddha and his Dhamma पुस्तक के जो लेखक हैं वो कौन है? तो इस पुस्तक के लेखक हैं option B B R Ambedkar. अगला है ब्लीडर। ब्लीडर शब्द जो है वो किस खेल से जुड़ा हुआ है? तो ब्लीडर शब्द जुड़ा हुआ है ऑप्शन डी बॉक्सिंग से। नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है चेपू। चेपू आपने नाम सुना होगा, किसका एक अनूठा सांस्कृतिक प्रतीक है? तो चेपू जो सांस्कृतिक प्रतीक है ऑप्शन डी नेपाल का सांस्कृतिक प्रतीक है। भारत के किस राज्य पर अहोम वंश का शासन था? तो इसका हो जाएगा ऑप्शन ए असम। असम। निम्नलिखित में से भारत का सबसे बड़ा कंटेनर पोर्ट जो है वो कौन सा है? तो option B Jawaharlal Nehru port, ये सबसे बड़ा कंटेनर पोर्ट है। पवन चक्की या कह सकते हैं टरबाइन खालिस्तान ऊर्जा को यांत्रिक शक्ति में परिवर्तित करती है। तो ऑप्शन ए गतिज ऊर्जा को, गतिज ऊर्जा को किसमें कन्वर्ट करती है? यांत्रिक शक्ति में। यांत्रिक एनर्जी भी कह सकते हैं, ऊर्जा भी कह सकते हैं। स्वतंत्र भारत का दौरा करने वाले पहले रूसी जो प्रधानमंत्री थे वो कौन थे? Option D Nikolai Bulganin. अगला क्वेश्चन बनता है कीड़ों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो कीड़ों के अध्ययन को कहा जाता है ऑप्शन डी एंटोमोलॉजी। क्या कहा जाता है? एंटोमोलॉजी, ये कहा जाता है कीड़ों के अध्ययन को। किस भारतीय राज्य के सबसे लंबे समय तक सेवा में रहने वाले राज्यपाल कौन थे? किसी भारतीय राज्य के सबसे लंबे समय तक सेवा में रहने वाले राज्यपाल कौन थे? Option B Padmaja Naidu. अगला, एक वर्ष में लोकसभा के सामान्यतः कितने सत्र आयोजित किए जाते हैं? तो ऑप्शन सी हो जाएगा टोटल तीन सत्र आयोजित किए जाते हैं। एक लचीली विनिमय दर प्रणाली में विनिमय दरों के बारे में लंबी अवधि की भविष्यवाणी करने के लिए किस सिद्धांत का उपयोग किया जाता है? तो ऑप्शन ए क्रय शक्ति समता सिद्धांत या परचेसिंग पावर पैरिटी थ्योरी।
मस्तिष्क के उस भाग को पहचानिए जो शारीरिक मुद्रा, संतुलन और साम्यावस्था को खालिस्तान नियंत्रित करता है। तो option D cerebellum, cerebellum. Next question कर लेते हैं। शरीर के किस भाग से रक्त का उत्पादन होता है? तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन बी मेरुदंड या बोन मैरो। निम्नलिखित में से बांग्लादेश का जो राष्ट्रीय खेल है वो कौन सा है? तो ऑप्शन ए कबड्डी। किस चिकित्सीय स्थिति में आंख की प्रकाशित तंत्रिका क्षतिग्रस्त हो जाती है और समय के साथ साथ स्थिति जो है वो बिगड़ती जाती है? तो glaucoma, option C glaucoma, glaucoma. अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। बायोपा किस प्रदेश की जनजातियों की एक पारंपरिक पगड़ी या हेड गियर है? तो ऑप्शन बी अरुणाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश। श्रीलंका में निम्नलिखित में से कौन सी चोटी सबसे ऊंची है? तो ऑप्शन ए माउंट पेड्रो। निम्नलिखित में से अवध का अंतिम जो नवाब है वो कौन था? तो ऑप्शन डी वाजिद अली शाह, ये अवध अवध का अंतिम नवाब था। सारागढ़ी की लड़ाई जो है किस वर्ष में लड़ी गई थी? तो ऑप्शन बी अठारह सौ सत्तानवे में लड़ी गई थी सारागढ़ी की लड़ाई। अर्थशास्त्र में कौन सा सिद्धांत यह प्रतिपादित करता है कि कोई देश वही निर्यात करता है जिसका वह कुशलतापूर्वक और बहुतायत में उत्पादन करता है? तो option B Heckscher Ohlin model. East India Company ने 1608 में कैप्टन विलियम हॉकिंस को सूरत में एक कारखाना खोलने की अनुमति लेने के लिए सम्राट खालिस्तान के दरबार में भेजा। तो ऑप्शन डी जहांगीर के दरबार में। विल्सन रोग एक आनुवांशिक रोग है जिसमें खालिस्तान शरीर में अत्यधिक मात्रा में संचय होता है। तो क्या संचय होता है? ऑप्शन ए कॉपर सीयू संचय होता है। अगला है भारत के पहले मुख्य चुनाव आयुक्त खालिस्तान थे, तो कौन थे? तो ऑप्शन ए सुकुमार सेन। सूर्य का अनुमानित व्यास पृथ्वी के व्यास का खालिस्तान गुना है। तो ऑप्शन बी 109 गुना। भारत के पश्चिमी बिंदु का नाम बताइए। तो ऑप्शन डी गौरमोता, गौर मोता। अगला क्वेश्चन है, भारत सरकार द्वारा शुरू की गई आयुष्मान भारत योजना प्रति वर्ष प्रति परिवार तक रुपए खालिस्तान तक की चिकित्सा सुविधा प्रदान करती है। तो ऑप्शन बी पाँच लाख रुपए तक। भारत के सबसे छोटे जिले का नाम बताइए। तो ऑप्शन डी माहे। कौन सा है? माहे। गुवाहाटी शहर का ऐतिहासिक नाम क्या था? तो ये हो जाएगा ऑप्शन डी प्राग ज्योतिषपुर। अगला है, निम्नलिखित में से कौन उत्तर भारत में चार धाम यात्रा का हिस्सा नहीं है? तो Vaishno Devi. British East India Company द्वारा निर्मित भारत के सबसे पुराने संचालित बंदरगाह ऑपरेटिंग पोर्ट का नाम बताइए। तो कोलकाता बंदरगाह। अगला क्वेश्चन गाइस बनता है, खादी और ग्रामोद्योग आयोग अधिनियम को वर्ष खालिस्तान में पारित किया गया था। तो कब पारित किया गया था? ऑप्शन ए 1956 में। अगला क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना असंगठित क्षेत्र के कामगारों के लिए वृद्धावस्था सुरक्षा सुनिश्चित करती है, जिसकी मासिक आय खालिस्तान से कम या बराबर है। तो ऑप्शन बी पंद्रह हजार रुपये। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होगी? तो अनुच्छेद पचहत्तर। अगला है, साओ जोआओ उत्सव के दौरान गोवांस एक दूसरे को खालिस्तान पेश करते हैं। तो क्या पेश करते हैं? ऑप्शन ए फ्रूट्स या फल। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कहता है आपका, 1928 में अंग्रेजों के खिलाफ गुजरात के बारदोली के स्थानीय किसानों के आंदोलन का नेतृत्व खालिस्तान ने किया था। तो option A Vallabh Bhai Patel. Miss Universe का खिताब जीतने वाली पहली भारतीय कौन थी? तो option D Sushmita Sen. Option D हो जाएगा सुष्मिता सेन। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं क्या कहता है, सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम विकास अधिनियम वर्ष खालिस्तान में पारित किया गया था। तो ऑप्शन ए 2006 में पारित किया गया था। एक वयस्क मानव शरीर में खालिस्तान हड्डियां होती हैं। तो ऑप्शन बी 206 हड्डियां होती हैं।
अगला है खालिस्तान, सौरमंडल का सर्वाधिक गर्म ग्रह कौन सा है? तो ऑप्शन सी वीनस या कह सकते हैं शुक्र ग्रह। भारत में पुर्तगाली शासन को समाप्त करने वाले इंस्ट्रूमेंट ऑफ सरेंडर पर खालिस्तान को हस्ताक्षर किया गया था तो 19 दिसंबर 1961। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी कावेरी नदी की एक सहायक नदी नहीं है? तो ऑप्शन ए बैगाई। सलाल परियोजना का निर्माण किस नदी पर किया गया है? तो ये किया गया है चिनाब नदी पर, चिनाव नदी पर किया गया है। न्यायमूर्ति राजेंद्र सच्चर समिति का गठन खालिस्तान का अध्ययन करने के लिए किया गया था। तो ऑप्शन सी भारत में मुस्लिम समुदाय की सामाजिक आर्थिक स्थिति। सांख्य दर्शन संप्रदाय की स्थापना खालिस्तान द्वारा की गई थी। तो ऑप्शन बी कपिल, कपिल के द्वारा की गई थी। भारत में बैंकिंग प्रणाली के संदर्भ में आईएफएससी का पूरा रूप क्या है? तो option B Indian financial system code, Indian financial system code, ये होता है आईएफएससी कोड का पूरा रूप। किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री घर घर राशन योजना शुरू करने का निर्णय लिया है? तो ऑप्शन सी हो जाएगा दिल्ली। जुलाई 2020 में दिवंगत लालजी टंडन किस राज्य के राज्यपाल थे? तो ऑप्शन बी हो जाएगा मध्य प्रदेश। और फीफा विश्व कप फुटबॉल 2022 किस देश में आयोजित किया जाएगा? तो ऑप्शन बी कतर में, कतर। अगला है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 को केंद्रीय मंत्रिमंडल की मंजूरी कब प्रदान की गई? तो 29 जुलाई, 29 जुलाई को। और आज का लास्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अनुसार मानव संसाधन विकास मंत्रालय एम एच आर डी का नाम बदलकर यह कर दिया गया है। तो option A ministry of education या शिक्षा मंत्रालय कर दिया गया है। तो गाइस आज के इस वीडियो में इतना ही। Thank you, धन्यवाद, आपका दिन शुभ रहे।